तो लोकसभा चुनाव नतीजों से पहले विपक्षी पार्टियों ने गठबंधन बनाने के लिए कवायद शुरू कर दी है। सूत्रों के मुताबिक विपक्षी दलों को साथ लाने का लक्ष्य इस वक्त यूपीए अध्यक्ष सोनिया गांधी ने अपने विश्वास पात्र नेताओं को दिया है। आपको बता दें कि 23 मई को चुनाव के नतीजों की घोषणा के साथ ही एक बैठक बुलाने की भी खबर है। सोनिया गांधी ने अहमद पटेल, पूर्व वित्त मंत्री पी चिदम्बरम, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री और कांग्रेस के कद्दावर कमलनाथ के साथ साथ राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत से कहा है कि क्षेत्रीय पार्टियों से समझौते की बात करें, खासतौर पर उन पार्टियों से जो यूपीए और एनडीए का हिस्सा नहीं है। ऐसे में सोनिया गांधी ने खुद जिम्मा अपने कंधों पर संभाल लिया है, यानी कि गैर यूपीए और गैर एनडीए क्षेत्रीय दलों से बातचीत का फॉर्मूला तैयार किया जा रहा है और इसका जिम्मा सोनिया गांधी ने कांग्रेस के अपने विश्वास पात्र नेताओं को दिया है।